नमस्कार। Crime update में जुर्म की कुछ सच्ची और सनसनीखेज घटनाओं के साथ हम एक बार फिर आपके सामने हाजिर हैं। एक ऐसा कुख्यात अपराधी जो अपने आका के इशारे पर किसी को भी ठिकाने लगा दे, जो एक के बाद एक जघन्य वारदातों को अंजाम देकर दहशत का पर्याय बनता जा रहा था, अब सलाखों के पीछे है। कौन था ये कुख्यात अपराधी और Delhi Police ने कैसे किया इसकी चालों का पर्दाफाश? आइए इसी पर देखते हैं हमारी रिपोर्ट।
राजधानी वासियों को पूर्ण सुरक्षा देने के अपने मकसद को कामयाब बनाने के लिए Delhi Police सदैव प्रयासरत रहती है। इसी मुहिम के तहत अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस अपनी टेक्निकल सर्वेलांस के जरिए असामाजिक तत्वों के साथ साथ आतंकी गतिविधियों पर भी कड़ी नजर जमाए रहती है। इन्हीं सब के बीच Delhi Police की Special Cell पिछले साल रोहिणी कोर्ट में हुए गैंगस्टर जितेंद्र गोगी हत्याकांड में शामिल कुख्यात इनामी बदमाश Rakesh Tajpuriya की खोजबीन में काफी सरगर्मी से लगी थी। इन कोशिशों के बीच Special Cell को एक अहम सुराग मिला कि वारदात में शामिल Rakesh Tajpuriya नरेला इलाके में अपने कुछ साथियों से मिलने आने वाला है और वहां किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में है। सूचना काफी अहम थी, इसीलिए वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के नेतृत्व में एक पुलिस टीम का गठन कर दिया गया। साथ ही पुलिस टीम को बदमाश के बारे में विस्तृत जानकारी देकर संभावित जगह भेज दिया गया ताकि उसे गिरफ्त में लिया जा सके। इसके बाद Special Cell की टीम ने नरेला इंडस्ट्रियल एरिया के पास ट्रैप लगा दिया। कुछ ही समय बाद जब बाइक पर सवार होकर आए Rakesh Tajpuriya पर पुलिस की नजर पड़ी तो उसे रुकने का इशारा किया गया, लेकिन खुद को चारों साइड से घिरा देखकर उसने पुलिस पर फायरिंग कर दी। जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने भी फायरिंग कर दी और आखिरकार राकेश को धर दबोचा। पुलिस की गिरफ्त में आने के बाद राकेश ने खुलासा किया कि उसने ही अपने साथियों की मदद से टिल्लू गिरोह के दोनों शूटरों को अदालत तक पहुंचाया था। टिल्लू द्वारा जेल में बनाई गई योजना के अनुसार जितेंद्र उर्फ गोगी की हत्या को अंजाम देने के लिए उसने तमाम तरह के इंतजाम किए थे।
टिल्लू के इशारे पर Rakesh Tajpuriya ने इस शूटआउट को अंजाम देने वाले दोनों निशानेबाजों को हथियार और गोला बारूद की व्यवस्था की थी और वो खुद शूटआउट के दौरान कोर्ट के बाहर मौजूद था। इस सनसनीखेज हत्याकांड के बाद से ही पुलिस की पकड़ से ये बचता फिर रहा था। अगर Rakesh Tajpuriya के गुनाहों की फेहरिस्त पर नजर डालें तो पिछले दस वर्षों के दौरान ये दिल्ली और हरियाणा में हत्या, हत्या के प्रयास, डकैती, जबरन वसूली, पुलिस पर हमला, आपराधिक धमकी, आर्म्स एक्ट सहित बारह से अधिक जघन्य आपराधिक मामलों में शामिल रहा है। टिल्लू ताजपुरिया के जेल जाने के बाद से राकेश ही टिल्लू गैंग को बाहर से ऑपरेट कर रहा था। अपने काले कारनामों के चलते लोगों की नींद हराम कर देने वाला कुख्यात अपराधी अब सलाखों के पीछे है। Rakesh Tajpuriya को पकड़कर Delhi Police ने यकीनन एक बड़ी कामयाबी अपने नाम की है। पुलिस का मकसद एकदम साफ है कि अपराधी किसी भी कीमत पर बख्शे नहीं जाएंगे। उन्हें ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि वो चाहे कितने भी शातिर क्यों ना हो, Delhi Police उनका नामो निशान मिटाकर ही दम लेगी।
और अब वक्त है पिछले दिनों सुर्खियों में रही कुछ खास खबरों पर एक नजर डालने का, लेकिन पहले देखते हैं Delhi Police द्वारा जारी ये विशेष संदेश।
ठहरिए, किसी भी लावारिस वस्तु या वाहन को हाथ न लगाएं। ये बम भी हो सकता है। यदि आप ऐसी किसी भी संदिग्ध गतिविधि को देखते हैं तो तुरंत सौ नंबर पर या नजदीकी पी सी आर या थाने में इसकी सूचना दें। आपकी जरा सी सावधानी किसी भी बड़े संभावित हादसे को रोकने में मददगार साबित हो सकती है। पुलिस की पैनी निगाहें देशद्रोहियों की गतिविधियों पर लगी हैं। आप भी पुलिस का सहयोग करें।
याद रखिए, किसी भी लावारिस वस्तु को न छुएं। अपना मकान किसी अनजान व्यक्ति को किराए पर न दें। अपनी कार, स्कूटर या मोटरसाइकिल बेचने से पहले खरीदार की पहचान कर लें।
मेलों और त्योहारों के दौरान अपने बच्चों का ध्यान रखें और भीड़ वाली जगहों पर जाने से बचें। अपने बच्चों को किसी भी लावारिस वस्तु को ना छूने दें और औरों को भी इसके प्रति जागरूक करें।
ध्यान रखें, किसी भी संदिग्ध व्यक्ति, वस्तु या वाहन को देखते ही फौरन सौ नंबर पर फोन करें या नजदीकी पी सी आर वैन या पुलिस स्टेशन पर इसकी जानकारी दें।
या एक शून्य नौ शून्य पर सूचित कर हमारी आंख और कान बने। आपकी पहचान को गुप्त रखा जाएगा।
सावधान रहें, चौकस रहें, सुरक्षित रहें।
Delhi Police आयुक्त राकेश अस्थाना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मतदाता प्रतिज्ञा पढ़ी। पुलिस मुख्यालय में तैनात सभी अधिकारियों व कर्मचारियों ने अपने पुलिस आयुक्त के बाद इस संकल्प को दोहराया। भारतीय चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया में मतदाताओं की सक्रिय भागीदारी के मद्देनजर जागरूकता फैलाने के लिए पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में घोषित किया है।
Delhi Police आयुक्त राकेश अस्थाना की अध्यक्षता में द्वारका जिले में Crime रिव्यू मीटिंग का आयोजन किया गया। मीटिंग के दौरान पुलिस आयुक्त ने अपने कर्तव्य का निष्ठापूर्वक काम करने वाले पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया। पुरस्कार पाने वाले पुलिसकर्मियों ने द्वारका जिला क्षेत्र में कुख्यात अपराधियों और गैंगस्टर्स को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। साथ ही लूटपाट, हथियार तस्कर और डकैती जैसे जघन्य वारदात को सुलझाने में भी ये पुलिसकर्मी कामयाब रहे हैं। Delhi Police का मकसद बेहतर कार्य करने वाले पुलिसकर्मियों को सम्मानित कर उनके मनोबल को बढ़ाना है, ताकि अन्य पुलिसकर्मियों को भी इससे प्रोत्साहित किया जा सके।
गणतंत्र दिवस के अवसर पर Delhi Police के तेईस अधिकारियों और कर्मियों को उनकी सेवाओं के लिए सम्मानित किया गया। इसके तहत तीन कर्मियों को विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक और तीन पुलिस कर्मियों को राष्ट्रपति पुलिस वीरता पदक, जबकि सराहनीय सेवा के लिए सत्रह पुलिस पदक प्रदान किए गए। पूर्वी रेंज में आयोजित पुरस्कार समारोह के दौरान विशेष आयुक्त डॉक्टर सागर प्रीत हुड्डा ने बेहतर कार्य करने वाले एक सौ छप्पन पुलिसकर्मियों को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। अलग अलग क्षेत्रों में पुरस्कार पाने वाले अधिकारियों में शाहदरा जिले के पुलिस उपायुक्त आर साथिया सुंदरम, प्रियंका कश्यप, उपायुक्त पूर्वी जिला संजय कुमार सेन, डी सी पी उत्तर पूर्व जिला शामिल हैं। कार्यक्रम के दौरान कई अन्य वरिष्ठ पुलिस अधिकारी भी मौजूद थे।
Delhi Police की Crime ब्रांच ने दो झपटमार देवराज और ऋषि रंजन को गिरफ्तार किया है। इलाके में छीना झपटी की हो रही घटनाओं की जांच पड़ताल में जुटी पुलिस को ओखला क्षेत्र में दो झपटमारों के मौजूद होने की बाबत गुप्त सूचना मिली थी। इसी आधार पर पुलिस ने संभावित स्थान पर छापेमारी की और इन्हें धर दबोचा। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से चुराए गए दस मोबाइल फोन और एक बाइक बरामद करते हुए छीना झपटी के कई अन्य मामले भी सुलझा लिए हैं। अंतर्राज्यीय ऑटो लिफ्टर गैंग का भंडाफोड़ करते हुए द्वारका जिला पुलिस ने एक वाहन चोर सुनील और इससे चुराए गए वाहन खरीदने वाले विकास और राजकुमार शर्मा को गिरफ्तार किया है। आरोपी दिल्ली एन सी आर से कार चुराकर उन्हें असम और अन्य उत्तर पूर्वी राज्यों में बेच दिया करते थे। अब तक ये दो सौ से भी ज्यादा कारों पर अपना हाथ साफ कर चुके हैं। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि चोरी की कार के साथ एक ऑटो लिफ्टर द्वारका के सेक्टर आठ में मौजूद है। इसी आधार पर पुलिस ने संभावित स्थान पर छापा मारा और आरोपी सुनील को धर दबोचा। बाद में इसकी निशानदेही पर पुलिस ने इसके अन्य साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से चोरी की ग्यारह कारें बरामद करते हुए वाहन चोरी के दर्जनों अन्य मामले भी सुलझा लिए हैं। Delhi Police की आर्थिक अपराध शाखा ने धोखाधड़ी के आरोप में एक शख्स प्रमोद सिंह को गिरफ्तार किया है। आरोपी पिछले दो साल से फरार चल रहा था। इसने एक प्राइवेट फाइनेंस कंपनी से फर्जी दस्तावेजों के आधार पर पांच मर्सिडीज कारें फाइनेंस कराई थी। शुरुआत में अपना प्रभाव बनाने के लिए इसने किश्तों का भुगतान किया था, लेकिन कुछ समय बाद किश्तें देनी बंद कर दी। इसके बाद इसने अथॉरिटी के कर्मचारियों के साथ मिलकर कारों का एच पी स्टेटस खत्म करा दिया और फाइनेंस कंपनी से एन ओ सी लिए बिना इन कारों को आगे बेच दिया। इसी के मद्देनजर फाइनेंस कंपनी द्वारा दर्ज कराई गई शिकायत पर पुलिस ने छानबीन की और आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। मादक पदार्थ तस्करी के आरोप में द्वारका जिला पुलिस ने एक अफ्रीकन नागरिक को गिरफ्तार किया है। आरोपी मेडिकल वीजा पर साल दो हज़ार बीस में भारत आया था, लेकिन यहां आकर नशीले पदार्थों की तस्करी के धंधे में लगा था। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि मादक पदार्थ तस्करी करने वाला एक अफ्रीकन नागरिक मोहन गार्डन में आने वाला है। इसी आधार पर पुलिस ने संभावित स्थान पर नाकेबंदी की और इसे धर दबोचा। पुलिस ने इसके कब्जे से एक स्कूटी समेत दो सौ सत्तर ग्राम हेरोइन भी बरामद की है, जिसकी कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दो करोड़ रुपए से भी ज्यादा आंकी गई है।
दक्षिण पूर्वी जिला पुलिस ने एक शातिर बदमाश आकाश को गिरफ्तार किया है। आरोपी शराब पीने का आदी है और अपनी इसी लत को पूरा करने के लिए चोरी और लूटपाट की वारदात को अंजाम दिया करता था। कालकाजी बस अड्डे के नजदीक संदिग्ध अवस्था में खड़ा एक शख्स गश्त कर रही पुलिस को देखकर भागने लगा, लेकिन पुलिस ने फुर्ती दिखाई और इसे धर दबोचा। पुलिस ने इसके कब्जे से एक बटनदार चाकू भी बरामद कर लिया है। द्वारका जिला पुलिस ने एक जालसाज सनी बत्रा को गिरफ्तार किया है। आरोपी नौ करोड़ रुपए की धोखाधड़ी के एक मामले में वांछित चल रहा था। अदालत ने इसके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर रखा था। टेक्निकल सर्वेलांस के जरिए पुलिस को इसके करनाल में मौजूद होने की सूचना मिली थी। इसी आधार पर पुलिस ने इसके छिपने के ठिकाने पर छापा मारा और इसे धर दबोचा। दक्षिण पश्चिम जिला पुलिस ने दो सक्रिय झपटमार नईम अली और शुभम को गिरफ्तार किया है। पालम थाना में तैनात पुलिस टीम को गुप्त सूचना मिली थी कि मेट्रो स्टेशन से स्नैचिंग की वारदात को अंजाम देकर फरार चल रहे दो आरोपी मंगलापुरी चौक पर चोरी की बाइक पर आने वाले हैं। इस आधार पर पुलिस ने वहां ट्रैप लगाया और एक आरोपी नईम अली को दबोच लिया, जबकि मौका पाकर शुभम वहां से फरार हो गया। बाद में पकड़े गए आरोपी नईम अली की निशानदेही पर शुभम को भी धर दबोचा गया। पुलिस ने इनके कब्जे से झपटा गया मोबाइल फोन सहित चोरी की एक बाइक भी बरामद कर ली है। मध्य जिला पुलिस ने दो लुटेरे मोहम्मद मोबिन और जावेद को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपी रात के समय दिल्ली की सड़कों पर लूटपाट करने के लिए ऑटो लेकर निकलते थे। ऐसे ही एक रोज जब इन्होंने सड़क के किनारे चल रहे तीन लड़कों से मोबाइल छीनकर भागने की कोशिश की तो हिम्मत दिखाते हुए एक पीड़ित लड़का चलते हुए ऑटो से लटक गया। इसी बीच आरोपियों ने उसे पीटना शुरू कर दिया, लेकिन पीड़ित ने किसी तरह ऑटो का हैंडल नहीं छोड़ा, जिससे ऑटो को रुकना पड़ा। हाथापाई करते देख गश्त कर रही पुलिस टीम मौके पर पहुंच गई और एक आरोपी को पकड़ लिया, लेकिन दूसरा लुटेरा मौका देखकर फरार हो गया। लेकिन बाद में पकड़े गए आरोपी की निशानदेही पर अन्य आरोपी को भी धर दबोचा गया। दक्षिण पश्चिम जिला पुलिस ने कुख्यात सेंधमार आशीष और चोरी का माल खरीदने के आरोप में राम बहादुर को गिरफ्तार किया है। इस पर पहले से कई आपराधिक मामले दिल्ली के अलग अलग थानों में दर्ज हैं।
पुलिस को झरेड़ा गांव में स्थित एक घर में चोरी होने की शिकायत मिली थी। पुलिस ने सी सी टी वी के जरिए आरोपी की पहचान कर उसे दिल्ली कैंट इलाके में स्थित झरेड़ा गांव से धर दबोचा। साथ ही इसकी निशानदेही पर सागरपुर इलाके के रहने वाले रिसीवर राम बहादुर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने इनके कब्जे से चोरी का सोना, चांदी सहित अन्य सामान भी बरामद कर लिया है। उत्तरी जिला पुलिस ने फिल्म की तर्ज पर फिरौती वसूलने के इरादे से एक युवक रोहन का अपहरण कर उसकी हत्या करने वाले दो आरोपी गोपाल और सुशील को गिरफ्तार किया है। बुराड़ी इलाके में स्थित एक नामी शोरूम में आरोपी गोपाल क्लीनर का काम करता था, जहां रोहन अपने पिता के साथ खरीदारी करने के लिए आता था। रोहन के माली हालात देखकर गोपाल ने उसका अपहरण कर दस लाख रुपए की मोटी फिरौती वसूलने की सोची। योजना के तहत गोपाल ने धीरे धीरे रोहन से दोस्ती कर ली। फिर एक किराए का कमरा लेकर रोहन को अपने दो दोस्तों के साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए वहां बुलाया, जहां इन्होंने रोहन की गला दबाकर हत्या कर दी और अगले दिन उसके मोबाइल से रोहन के परिवार को कॉल कर फिरौती मांगने लगे। लेकिन रोहन के घर नहीं पहुंचने की सूचना परिवार वालों ने पहले ही पुलिस को दे दी थी। इससे घबराए गोपाल ने फिरौती का इरादा बदल दिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर तफ्तीश की तो सी सी टी वी और अन्य साक्ष्यों से पुलिस का शक गोपाल पर ठहर गया। पुलिस ने जब गोपाल को हिरासत में लेकर पूछताछ की तो वो टूट गया और अपना अपहरण और हत्या में हाथ होना कबूल कर लिया। बाद में उसकी निशानदेही पर अन्य आरोपी सुशील को भी गिरफ्तार कर लिया गया। दक्षिण पूर्वी जिला पुलिस ने कुख्यात बदमाश को गिरफ्तार किया है। हजरत निजामुद्दीन इलाके में पेट्रोलिंग कर रही पुलिस टीम ने एक व्यक्ति को खुसरो पार्क की ओर से नीला गुंबद की तरफ आते हुए देखा, लेकिन पुलिस की मौजूदगी देखकर वो यू टर्न लेकर जाने लगा। पुलिस टीम ने बिना कोई मौका गवाए उसे पकड़ लिया। पकड़े जाने पर उसकी पहचान शंकर सैनी के रूप में हुई और तलाशी लेने पर उसके पास से एक बटनदार चाकू बरामद हुआ। द्वारका जिला पुलिस ने दो सेंधमार रवि और चरण सिंह को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए दोनों आरोपी दिन के समय में रेकी कर बंद पड़े घरों की तलाश करते थे, फिर रात के समय में उन घरों का ताला तोड़कर चोरी की वारदात को अंजाम देते थे।
हाल ही में इन्होंने महावीर एनक्लेव के घर में घुसकर चोरी की वारदात को अंजाम दिया और वहां रखा कैश, सोना चांदी सहित अन्य कीमती सामान लेकर फरार हो गए। शिकायत मिलने पर पुलिस ने सी सी टी वी के जरिए स्कूटी की पहचान कर ली, जिस पर सवार होकर ये चोरी के लिए आए थे। पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि सेंधमारी की वारदातों में शामिल एक आरोपी रवि नजफगढ़ इलाके के धिचाऊ कला स्टैंड पर आने वाला है। इस आधार पर पुलिस ने वहां ट्रैप लगाया और इसे धर दबोचा। साथ ही सूचना मिलने पर अन्य सेंधमार चरण सिंह को भी नजफगढ़ इलाके से गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने इनके कब्जे से एक लाख छब्बीस हजार रुपए कैश, एक स्कूटी, एक कार, सोना चांदी सहित लूटा गया अन्य कीमती सामान भी जब्त कर लिया है। Delhi Police की Special Cell ने हथियार सप्लाई करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का भंडाफोड़ करते हुए एक तस्कर कासिम को गिरफ्तार किया है। कासिम कई वर्षों से हथियार सप्लाई के धंधे में लगा हुआ था। इस सिलसिले में यह कई बार जेल की हवा भी खा चुका है। कासिम मध्य प्रदेश से हथियार लाकर उन्हें दिल्ली, उत्तर प्रदेश और हरियाणा में सक्रिय बदमाशों को बेच देता था। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि कासिम हथियारों की डिलीवरी देने के लिए पुल प्रहलादपुर इलाके के मेहरौली बदरपुर रोड पर स्थित रेलवे ब्रिज के नजदीक आने वाला है। इस आधार पर पुलिस ने वहां ट्रैप लगाया और इसे धर दबोचा। पुलिस ने इसके कब्जे से दस पिस्टल सहित बीस जिंदा कारतूस भी बरामद कर लिए हैं। दक्षिण पश्चिमी जिला पुलिस ने नशे और डकैती के दर्ज कराए गए फर्जी मामले को सुलझाते हुए आरोपी अर्जुन कुमार केसरी को गिरफ्तार किया है। दरअसल आरोपी ने क्रिकेट में ऑनलाइन सट्टेबाजी की थी, जिसमें इसे तीन लाख रुपए से भी ज्यादा का नुकसान उठाना पड़ा था। कर्ज लेकर इसने सट्टेबाजी का उधार चुकता किया था। लिहाजा आरोपी ने कापसहेड़ा इलाके में नशीला पदार्थ सुंघाकर अपने अपहरण और लूट की झूठी कहानी रची थी, ताकि परिवारजनों से अपने कारनामों को छुपा सके। मामले को वास्तविक रूप देने के लिए इसने बाकायदा पुलिस में एफ I R भी दर्ज कराई थी। छानबीन के दौरान पुलिस को शिकायतकर्ता की कहानी में कई खामियां नजर आईं। पुलिस ने जब इससे कड़ाई से पूछताछ की तो इसने लूट की झूठी कहानी गढ़ने की बात कबूल कर ली। दक्षिण पूर्वी जिला पुलिस ने एक सेंधमार अमरेश हल्दर और उससे लूट का माल खरीदने वाले शख्स तारक को गिरफ्तार किया है। आरोपी हल्दर नशे का आदी है और अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए चोरी की वारदात को अंजाम दिया करता था।
चोरी के सामान को ये औने पौने दाम पर तारक को बेच दिया करता था। जैतपुर इलाके में घर पर हुई सेंधमारी की रिपोर्ट पुलिस में दर्ज कराई गई थी। गश्त के दौरान पुलिस को सूचना मिली थी कि संभावित सेंधमार तुगलकाबाद क्षेत्र में आने वाला है। इसी आधार पर पुलिस ने वहां छापा मारा और इसे धर दबोचा। पुलिस ने इसके कब्जे से चोरी किए गए गहने भी बरामद कर लिए हैं। उत्तरी जिला पुलिस ने दो झपटमार चमन और सनी को गिरफ्तार किया है। हाल ही में ये बुराड़ी स्थित एक शॉप पर अपनी बाइक की एक्सेसरीज खरीदने गए थे, जहां इनकी नजर शॉपकीपर के कीमती मोबाइल पर पड़ गई। इन्होंने मोबाइल पर हाथ साफ करने की योजना बनाई। जब शॉपकीपर दुकान के बाहर खड़ा होकर फोन पर बात कर रहा था तो ये उसका मोबाइल छीनकर फरार हो गए। स्नैचिंग की शिकायत मिलने पर पुलिस ने वारदात स्थल पर लगे सभी सी सी टी वी कैमरे खंगाले, जिसमें स्नैचर्स की बाइक की पहचान हो गई। बाइक के रजिस्ट्रेशन नंबर के आधार पर पुलिस आरोपी चमन और सनी के जहांगीरपुरी स्थित घर तक पहुंच गई, जहां इन्हें धर दबोचा गया। पुलिस ने इनके कब्जे से लूटा गया मोबाइल फोन सहित लूट में इस्तेमाल मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली है। Delhi Police की आर्थिक अपराध शाखा ने डी डी ए की लैंड पूलिंग पॉलिसी के नाम पर लोगों से ठगी करने वाले दो आरोपी जतिन गुलराजनी और राजकुमार को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपियों ने डी डी ए से M T N L employees housing welfare society के नाम पर जमीन लेने का दावा किया था। इस सोसाइटी में लोगों को सस्ते दरों पर फ्लैट देने के लिए आरोपियों ने विज्ञापन भी दिया था, ताकि विज्ञापन के जरिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को आकर्षित किया जा सके। झांसे में आए लोगों से इन्होंने फ्लैट बुकिंग के नाम पर पैसे ले लिए और इसके बाद ना तो उन्हें फ्लैट दिए और ना ही उनके पैसे वापस लौटाए। इस तरह से इन्होंने पैंतालीस निवेशकों से चार करोड़ साठ लाख रुपए ठग लिए थे। पीड़ित निवेशकों से ठगी की शिकायत मिलने पर पुलिस ने जांच पड़ताल में M T N L employees housing welfare society को फर्जी पाया। साथ ही सोसाइटी द्वारा डी डी ए से भी किसी भी प्रकार की जमीन लेने की बात भी सामने नहीं आई। आगे की कार्रवाई करते हुए पुलिस ने दोनों आरोपियों को दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया।
अपराधियों को पकड़ने में जनता भी अपना सहयोग दे सकती है। अगर आप भी किसी अपराधी या अपराध से संबंधित कोई जानकारी रखते हैं तो फौरन ये जानकारी पुलिस को दें। आपकी पहचान को गुप्त रखा जाएगा।
बेटा, आपकी मम्मी ने मुझे आपके पास रुकने के लिए बोला है।
जब भी घर पे अकेले रहोगे, कोई भी आए दरवाजा बिल्कुल मत खोलना।
हेलो मम्मा, क्या आपने?
आपकी सतर्कता बेटी के जीवन का वरदान है। खुद संभलें और अपनों को संभालें।
आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते कुछ ताज़ा तरीन खबरों के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।